21 साल की बंधक माया रेगियों का वीडियो माया ने हमास के बारे में क्या बताया हमास ने माया के साथ कैसा सलूप किया माया के साथ साथ अक्टूबर के उस सुबह क्या हुआ था माया को हमास ने कैसे किया था अकपा 21 साल की मासा रेगियों से जोड़ी हर बारीक से बारीक डीटेल आपको आगे दिखाएंगे क्योंकि कैमरे पर माया ने हमास के बारे में जो कुछ बताया है उससे हमास के लड़ाकों के एक और बक्ष का बता चलता है आपको आगे इस्रैल बंधक संकट से जोड़ी लेटिस्क रिपोर्ट भी दिखाएंगे लेकिन इन से पहले माया रेगेव की रोंग के खड़ी कर देने वाली कहान माया रेगेव सही सलामत थी जब म्यूजिक फेस्टिबल में थी लेकिन आप गलोटी हैं तो बैसाखी के सहरे बंधकों को वापिस ला रही वैन में बैठने से पहले माया रेगेव का ये वीडियो देखिए जो हमास की उन सारे काईदों की धज्यां उड़ाता है जिसमें कहा गया है कि बंधक बिल्कुल सुरक्षत लोटेंगे माया रेगेव पचास दिनों तक मौद की सुरंग में रही पचास दिनों तक हर पल मौद सामने नाचती रही पचास दिनों तक तडपती रही फैमली से मिलने के वास्ते पचास दिनों तक बैते रहे माया रेगेव की आँखों से अनवरत आसू और फिर आए इस्रेली गर्ल माया रेगेव के लाइफ में वो सुबर जब वो आजाद हो गए अंधेरे, बंद कमरे और हर सांस पर लगे पहरे से आसा अपने देश इस्रेल में माया रेगेव के परिवार की लाखों दुआएं कबूल होई अपनी बेटी के लिए दड़पती मा की कलेजी की प्यास पुझे माया रेगेव को हमास ने 50 दिनों बाद रिलीज कर दिया माया और माया के 18 साल के भाई इताई को हमास के लड़ाकों ने 7 अक्टूबर को 9 म्यूजिक फेस्टिबल से अखबा किया दिया उस वक्ट फेस्टिबल के भीच खुद को बचाने की कोशिश में भाग रही माया ने अपने पिता इतान रेगेव को फोन भी किया था उनके पिता ने बेटी की वो कॉल रिकॉर्ड कर ले थी वो लगा था उससे अपनी लोकेशन भेजने को कह रहे थे लेकिन इतने में फोन कट गया इसके बाद माया के पिता लगातार घाजा की सीमा के पास मौझूद अस्पतालों में अपने दोनों बच्चों को खोश दे रहे उन्हें कोई सुराग नहीं मिला कुश देर बार इलान को सोशल मीडिया पर एक वीडियो मिला इसमें एक ट्रक के पीछे हमास लडाकों ने उनके बेटे इताई को बांध रखा था फोन कॉल के वक्त माया लगातार कह रही थी वो लोग मुझे मार रहे हैं उन्होंने मुझे गोली मारी है हम मर जाएंगे मैं कार में छिपी हुई हूँ वो हम पर गोली चला रहे है हमास ने 7 अक्टूबर को इस्रेयल के लोगों को जब बंधक बनाया तो ना उनकी उम्र देखी ना मर्द औरत देखा जो भी पकड़ा गया उसे अपनी वैन में ठूस कर चलते बने जिसे जीचा हा मारा पीठा और एक लड़की की बोड़ी तो पूरे घाजा में निर्वस्त्र करके घुमाया माया रेगेओ के प्यार जखमी है माया के साथ जो बारह और बंधक इसरेली कैद से रहा हुए है इन में से तीन बच्चों के उम्र दस साल से भी कम है हमास के कैद से आजाद हुए पांथ साल की रज अपनी तीन साल की बहन अवीव और मा के साथ बंधक इसरेल हमास के बीट जो समझोता हुआ है उसके मताबिक ये सीजफायर सिर्फ चार दिनों के लिए ही रहेगा सोबस साथ बजे से शाम चार बजे के बीच बंधकों को छोड़ा जाएगा हर दिन 13 बंधक रिहा किया जाएंगे इसरेल ने एक बयान जारी कर बताया कि इसके बाद अतिरिक्ट 10 बंधकों के रिहाई पर सीजफायर एक दिन और बढ़ जाएगा मतलब पांच दिनों में कुल 60 बंधक छोड़ने का सोदा हुआ है इसके बाद भी हमास की कैद में 180 बंधक बचे रहेंगे खुल 240 लोगों को 7 अक्तूबर की सुबह हमास ने 9 म्यूजिक फेस्टिवल से उठा लिया था इसमें कई देशों के नागरिक भी शामिल है हमास अब जथा बना कर इन बंधकों के रहाई कर रहा है और पदले में इसरेल भी फिलिस्तीनी कैदियों को रहा कर रहा है सौदा बहुत सीधा सा दिख रहा है लेकिन असल में है नहीं गाजा में गोली बारूद बंदी से शांती दिख रही है लेकिन ये दूफान से पहले की शांती है क्योंकि इसरेल ने दो ठूक कहा है कि हमास के अंतिमातंकी के जिन्दा रहने तक जंग जारी रहेगी मतलब जैसे युद विराम की मियाद खत्म होगी इसरेल गाजा पर फिर से तूट पड़ेगा रहाई के बाद भीशन युद पहला कारण ये इसलिए क्योंकि 12,000 फिलिस्तिनियों की मौत के बावजूद इसरेल का पूरे उत्तरी गाजा पर कपचा अब तक बाकी है दूसरा कारण गाजा के दक्षन में खान युनिश शेहर पर भी कपचा बाकी है तीसरा कारण हमास के अंते मातंकी के जिन्दा रहने तक युद जारी रहेगा क्योंकि हमास किसी भी वक्त पलतवार कर सकता है मैसेज लाउड एंड क्लियर है कि संधर्ष विराम के बाद भी इसरेल नहीं रुकेगा इसरेल इस बीच खुद पर कंट्रोल कर किनारे खड़ा रहेगा कि कब इन बंधकों को भी छुडाया जाए और कब घाजा का उपरीशन खत्म किया जाए यही वज़े है कि इसरेल डेवन फूर्स यानि आईडियफ इस स्वक्त घाजा में मौजूद है टैंकों की पहरेधारी घाजा से हटाई नहीं गई है क्योंकि जमीनी हकीकत यह है कि ना तो हमास को इसरेल पर पूरा भरुसा है कि सारे बंदकों को सुरक्षित रहा करेगा ना हमास को भरुसा है कि इसरेल सीज फायर का उलंगन नहीं करेगा यानि दोनों सीज फायर में तब तक बंधे हैं जब तक उनकी मांग पूरी होती रहेगी इस्रेल का ताजा बयान है कि सीज़ फायर के बाद गाजा से लेकर कतर तर हमास के एक ही कातंकी को चुन्चुन कर मारा जाएगा हमास इस्रेल के इस ऐलान को सुन चुका है और हमास भी ये जदा चुका है कि उससे भी जब मौका मिलेगा वो इस्रेल पर 7 अक्टूबर जैसा गूर हमला करेगा जाहिर है दुश्पनी के बीद सिर्फ सीज़ वारा है और हो भी बिना भरूसे बना जानकारों का मानना है कि हमास युद विराम के तहर खुद को संगठित कर रहा है हमास के टॉप लीडर खुद के लिए बेहद मैफूज जगा की तलाश कर रहे है इसरेल की हमास के खात्मे के साथ लेबनन के हिजबॉल्ला और यमन के हूथी वे द्रोहियों को भी नस्तो नाबूद करने की प्लैनिंग है लिहाज़ा इसरेल कोशिश में है कि जितनी जल्दी हो सके बंधकों को छोड़ा लिया जाए इसरेली वेशेशक्यों का अनुमान है कि जब बंधकों की अदला बदली का काम पूरा हो जाएगा तो घाजा शेहर पर मियंतरं की लड़ाई हफते भर से दस दिनों तक और चलेगी पश्चिमी मीडिया में रिपोर्ट शप रही है कि हो सकता है कि सीज़ फायर के बाद इसरेल का ध्यान घाजा पट्टी के दक्षन इलाके की तरफ होगा इसरेल का मानना है कि याया सिन्वार और मुहम्मद दाईव जैसे हमास के सीनियर नेता हजारों लड़ाकों के साथ घाजा पट्टी के दक्षन में कहीं है शायद उनके साथ बड़ी संख्या में इसरेली बंधक भी मौजूद हो घाजा पट्टी के लगभग 22 लाट लोगों का एक बहुत बड़ा हिस्सा दक्षन की ओर चला गया है दक्षन के इलाके में लोग अटे पड़े हैं उनमें बहुत से लोग डरे सहमें और बेगर हैं ऐसा लगता है कि वहाँ एक बहुत बड़ी मानवियत राज़ती अपने होने का इंतजार कर रही है अल मबासी के रेतीले मैदानों के बीच टेंटों में ठूसे सैकणों फिलिस्तीनियों का मंसर दुनिया को इस मानविय संकट की ओर निगाहीं दोडाने के लिए मजबूर कर सकता है साथ अक्टूबर के हमले के बाद गाजा पट्टी से लगभग सत्रा लाट लोग विस्था पित हो चुके हैं इन में से ज्यादा तर लोगों ने गाजा पट्टी के दक्षने इलाके में पहले से भीड भाड़ वाले शिवरें में पनाह ले रखी है युद्विराम की तारीख खत्म होते ही इन लोगों के जिर पर इस्रेल की बंदू के ताम दी जाएंगी इस्रेली सेना के प्रवक्ता लेफटिनेंट करनल रिचर्ड हेच को सुनिये ये मुश्किल हो सकता है लेकिन वो लोग जीवित रहेंगे इस्रेल के लिए ये सैं में जरूरत बन गया है जिस तरह घाजा शेहर के नीचे हमास का नेटवक है ठीक वैसे ही खान योनुस और रफा में भी हमास के लड़ा के फैले हुए है और वहाँ उन्होंने अपना इंट्रास्टर्टर बनाया है इस्रेल इस बार हमास से सदा सदा के लिए निप्टारा चाहता है और हमास के खिलाफ इस्रेल को नेस्तो नाबूद करने के अब तक के बीच आता रहा है बंधक संकर्ट बंधकों में कई विदेशी होने की वज़से और खुद इस्रेल में विरोध प्रदर्चन होने से नितन्याहू ने हमास से युद्ध विराम तो कर लिया लेकिन युद्ध तो तभी खत्म होगा जब हमास को मिट्टी में मिला दिया जाए इंतजार कीजे सीसफायर को बीच जाने का और इस्रेल के हमास के खिलाफ पिरसे जोरदार हमले का क्योंकि ये रुखने वाला नहीं है